नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Bihar Anm 10709 भर्ती लेटेस्ट अपडेट में। दोस्तों कैसे आप सभी, उम्मीद है आप अच्छे और स्वस्थ होंगे और Bihar Anm 10709 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया का इंतजार कर रहे होंगे कि कितनी जल्दी Bihar Anm 10709 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया को शुरू की जाए। हम लगातार आपको Bihar Anm 10709 भर्ती से संबंधित महत्वपूर्ण अपडेट आपको दे रहे हैं। दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि Bihar Anm 10709 भर्ती का रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा और काउंसलिंग प्रक्रिया कब तक शुरू की जाएगी, मेरिट बनने में और कितना समय लगेगा और ज्वाइनिंग प्रक्रिया कब तक पूरी की जाएगी, Bihar Anm 10709 भर्ती में कितने नंबर अगर हैं ज़रूरी तो कितने नंबर तक ज्वाइनिंग होगी। आज इस वीडियो के माध्यम से आपके इन्हीं सब सवालों के जवाब मिलने वाले हैं। तो दोस्तों अभी हमारे चैनल Sarkari RNA को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। दोस्तों जैसा आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि Bihar Anm 10709 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा कराने के लिए सीएम नीतीश कुमार ने सभी अधिकारियों को निर्देश साफ साफ दे दिया था। अब अधिकारी बिहार में जितने भी पद खाली पड़े हैं एएनएम के, उनका डाटा सत्यापित करेंगे और डाटा सत्यापित होने के बाद Bihar Anm की जो फाइल होगी उसको ट्रांसफ़र करके आयोग के पास भेजा जाएगा। आयोग आठ से दस दिन के भीतर Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया को शुरू कर सकता है। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती की जैसी ही फाइल आयोग के पास पहुंच जाएगी उसके बाद Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की जाएगी। मतलब दोस्तों अभी आठ से दस दिन के बाद Bihar Anm 10709 भर्ती की काउंसलिंग प्रक्रिया की जो फाइल है उसको आयोग के पास पहुंचाया जाएगा और आयोग फिर आठ से दस दिन के भीतर Bihar Anm 10709 भर्ती की ज्वाइनिंग प्रक्रिया को पूरी पूरा करेगा। सबसे पहले आयोग Bihar Anm 10709 भर्ती में सभी शैक्षिक योग्यता के अंकों को जोड़कर एक मेरिट लिस्ट तैयार करेगा। उसी मेरिट लिस्ट के आधार पर एक कट ऑफ निर्धारित किया जाएगा कि कितने नंबर तक सभी अभ्यर्थी की ज्वाइनिंग शुरू की जाएगी। मतलब दोस्तों Bihar Anm 10709 भर्ती में अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपको इतने नंबर अनिवार्य है, तभी आपकी ज्वाइनिंग प्रक्रिया होगी। मतलब दोस्तों जनरल कैटेगरी वाले अभ्यर्थी की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया होगी वो नब्बे प्लस जा सकती है। इसी तरह अगर ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी वाले अभ्यर्थी की जो ज्वाइनिंग प्रक्रिया रहने वाली है वो बयासी से लेकर पचासी नंबर तक रहने वाली है। ओबीसी कैटेगरी वाले अभ्यर्थी का सबसे जो कट ऑफ है वो थोड़ा कम जा सकता है। अगर बात करें एसटी कैटेगरी की तो एसटी कैटेगरी में जो कट ऑफ निर्धारित किया जाएगा वो पचहत्तर से लेकर अस्सी नंबर तक रहने वाला है। इसी तरह ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी का भी कट ऑफ पचहत्तर से अस्सी नंबर तक रहने वाला है। तो एसटी कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी ये दोनों ऐसी कैटेगरी हैं जिनका कट ऑफ बहुत कम रहने वाला है। अगर बात करें एससी कैटेगरी की तो एससी कैटेगरी का जो कट ऑफ निर्धारित किया जाएगा वो लगभग पचहत्तर से लेकर पचासी नंबर तक रहने वाला है। तो।